नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत है। आज हमारा टॉपिक है प्रीवियस क्वेश्चन पेपर। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग द्वारा स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम लिया गया है, जिसमें जनरल नॉलेज से डेढ़ सौ प्रश्न पूछे गए हैं, जिसमें एप्टीट्यूड के भी प्रश्न हैं। जनरल स्टडी में जो छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज से जो 50 प्रश्न पूछे गए हैं, उन सारे 50 प्रश्नों का हम आज के इस वीडियो में आंसर जानेंगे और पूरे प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं इसका मॉडल सीजीपीएससी द्वारा जारी कर दिया गया है, छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग रायपुर। और यहाँ देखेंगे तो छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के विज्ञापन यहाँ दिया हुआ है, जिसमें राज्य अभियंता सेवा परीक्षा यहाँ देख सकते हैं, राज्य अभियंता सेवा परीक्षा में विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए वैकेंसी जारी किया गया था, जिसमें यह एग्जाम कब लिया गया था तो 15 जनवरी 2021 को यह एग्जाम आयोजित किया गया था, जिसका मॉडल आंसर cgpsc.gov के ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। और आप दावा पत्ती का यहाँ समय देख सकते हैं। हम जो क्वेश्चन पेपर लेकर आए हैं ये बी सेट का है, तो हम बी सेट में जो मॉडल आंसर लिया गया है उसके अनुसार जानेंगे कि आंसर क्या है, जो आने वाले समय में एग्जाम होने हैं सीजीपीएससी और जो व्यापम और सीजीपीएससी द्वारा जो एग्जाम लिए जाएंगे उसमें छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज का क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए आपके लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल है। यहाँ देखेंगे टोटल इसमें दो सौ प्रश्न, सॉरी डेढ़ सौ प्रश्न हैं और प्रत्येक अंक, प्रत्येक प्रश्न में दो अंक दिए जाते हैं। यहाँ चलते हैं, प्रश्नों को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न देख सकते हैं, इसमें जो छत्तीसगढ़ जनरल नॉलेज के प्रश्न पूछे गए हैं उन सारे प्रश्नों को अध्ययन करते हैं। सबसे पहला आप स्क्रीन पर देख सकते हैं और ये प्रश्न क्या है तो कौन सी गुफा चूना पत्थर गुफा है जो कांगेर चूना पत्थर बेल्ट पर गठित है। ये दोस्तों कांगेर नदी में है, ध्यान देंगे कांगेर नदी के आसपास है ये गुफा, इसीलिए इसे कांगेर चूना पत्थर बेल्ट कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है कुटुमसर गुफा, जो कि बस्तर में है। कुटुमसर गुफा वहीं पर है चूना पत्थर बेल्ट। इसके बाद आ जाता है दूसरा प्रश्न, 2011 जनगणना 2011 की जनगणना अनुसार किस जिले में सबसे कम जन घनत्व है? जनसंख्या घनत्व किस जिला में सबसे कम है 2011 जनगणना के अनुसार? तो इसका आंसर क्या है दोस्तों? इसका आंसर है डी ऑप्शन लिया गया है बीजापुर, जबकि सबसे कम घनत्व किसका है तो नारायणपुर इसका सही आंसर होना चाहिए, लेकिन इसका आंसर सीजीपीएससी द्वारा क्या लिया गया, क्या लिया गया है तो डी आंसर लिया गया है। नारायणपुर का, नारायणपुर का जनसंख्या घनत्व तो सबसे कम है जो कि 17 है, ध्यान देंगे।
इसके बाद यहाँ आप तीसरा प्रश्न देख सकते हैं। तीसरा प्रश्न क्या है तो छत्तीसगढ़ की जलवायु के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? छत्तीसगढ़ के जो जलवायु है, हमने जलवायु टॉपिक पर पूरा एक विस्तृत अध्ययन किया है। आपको प्लेलिस्ट का छत्तीसगढ़ के जो भूगोल है उसका प्लेलिस्ट का लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आपको ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन सॉल्व करने में बहुत ही सहूलियत होगी। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है छत्तीसगढ़ में उत्तर भारत की ठंडी हवाएं नहीं आती, क्या ये कथन सत्य है? तो ऐसा नहीं है। छत्तीसगढ़ में जो उत्तरी उत्तर भारत की ठंड होती है उसकी लहरें आती है, ठंड हवाएं आती है, नहीं आती है तो ये बात गलत हो गई, ये कथन सही नहीं है। उसके बाद दूसरा में कहा गया छत्तीसगढ़ का पश्चिमी भाग पूर्वी भाग से अधिक आर्द्र है, ये भी सही नहीं है। इसके बाद कहा गया है तीसरा, छत्तीसगढ़ में मानसून बंगाल की खाड़ी से आता है, ये बिल्कुल सही है। छत्तीसगढ़ में जो मानसून आती है ये बंगाल की खाड़ी से आती है, तो सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। इसके बाद है चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है उत्तर छत्तीसगढ़ प्रदेश की सर्वाधिक उच्च भूमि कौन सी है? इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। सरगुजा बेसिन जो कि छत्तीसगढ़ के उत्तर में ही है, इसके अलावा हसदेव रामपुर बेसिन ये भी छत्तीसगढ़ के ऊपर में है, छुरी उदयपुर की पहाड़ियाँ ये भी उत्तर छत्तीसगढ़ में है और चांग बखार देवघर की पहाड़ियाँ ये भी उत्तर छत्तीसगढ़ में। तो हमें डाउट हो जाता है, लेकिन हम आपको बता दें जो उत्तर में है, जो इस ये दिया हुआ है इतना इतना में सबसे ऊंचा है देवगढ़ की पहाड़ी, और इसका ऑप्शन क्या सही हो जाता है तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है। इसके बाद है पांचवा प्रश्न, दक्षिण दुर्ग जिले के दल्ली राजहड़ा की पहाड़ी में कौन सा प्रकार का लौह अयस्क पाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, जो दुर्ग जिला में है दल्ली राजहड़ा की पहाड़ी, दक्षिण दुर्ग अर्थात बलौद में, बलौद के आसपास है, बलौद और दुर्ग जिला के बीच में है दल्ली राजहड़ा की पहाड़ी। तो इसमें कौन सा लौह अयस्क पाया जाता है? तो उच्च किस्म का लौह अयस्क पाया जाता है। उच्च किस्म का इसमें एकदम उच्च नहीं, एकदम उच्च कौन सा है तो मैग्नेटाइट, ध्यान देंगे, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, सीडेराइट, लिमोनाइट। अगर हम क्रम से जमाएं लौह अयस्क तो, तो इसमें कौन सा है छत्तीसगढ़ में कौन सा लौह अयस्क पाया जाता है? हेमेटाइट प्रकार का लौह अयस्क छत्तीसगढ़ में पाया जाता है। इसके बाद हमें कूट मिलान करना है। जो छठवां प्रश्न आप यहाँ देख सकते हैं, सूची एक को सूची दो से मिलान करें तथा नीचे दिए हुए कूट को सही करें। यहाँ चार ऑप्शन दिया हुआ है, मैकल पर्वत श्रेणी यहाँ है, उड़ीसा की पहाड़, बघेलखंड, सरगुजा पठार और दंडकारण्य पठार। तो हम जानते हैं मैकल पर्वत श्रेणी छत्तीसगढ़ के पश्चिम भाग में है, तो डी का पहला इस तरह से मिल जाता है। डी में पहला आप देखेंगे तो एक ही में है, सॉरी दो में है, तो आप सब में दो दो ऑप्शन यहाँ से जो तीसरा है और चौथा है तो ऑटोमेटिक डिलीट हो गया, क्योंकि मैकल पर्वत श्रेणी राजनांदगांव, कवर्धा, मुंगेली, गौरेला पेंड्रा मरवाही इस तरफ है, जो कि छत्तीसगढ़ का पश्चिम भाग है, तो पश्चिम छत्तीसगढ़ में मैकल पर्वत श्रेणी है। इसके बाद दूसरा दिया हुआ है उड़ीसा की पहाड़ी, तो उड़ीसा की पहाड़ी कौन से भाग में है? पूर्वी भाग में। तो इस तरह से दूसरा में क्या आना चाहिए? दूसरा किसमें होना चाहिए? तीन में। तो इसमें देख सकते हैं पहला में है। तो इस तरह से हमारा आंसर क्या हो जाता है? पहला ऑप्शन सही आंसर हो जाता है और सीजीपीएससी द्वारा ही पहला आंसर लिया गया है। अगर आप देखेंगे जो दंडकारण्य का पठार है यह दक्षिण भाग में है, तो देख सकते हैं बी में कौन सा आना चाहिए? चौथा, तो ये भी सही है। तो आप सभी का मिलान कर सकते हैं। इसके बाद है सातवां प्रश्न। सातवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में मुंगेली जिला के उपखंड है। मुंगेली जिला के उपखंड मतलब जो सब डिवीजन है, सब अर्थात एक तरह से हम इसे विकास खंड कह सकते हैं। तो विकास खंड कौन कौन से है मुंगेली जिला में? तो इसका आंसर इसका आंसर है पहला ऑप्शन मुंगेली, पथरिया, लोरमी, ये तीनों हैं। ध्यान देंगे, मुंगेली, पथरिया और लोरमी उपखंड है। इसके बाद है, आपको थोड़ा बड़ा कर देते हैं हम ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो देखने में कुछ। आठवां प्रश्न, आठवां प्रश्न है, इनमें से किसे छत्तीसगढ़ का छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है? जी जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी ऑप्शन मेन पार्ट, जो कि सरगुजा जिला में है। ध्यान देंगे मेन पार्ट कौन से जिला में है? तो सरगुजा जिला में है और इसे छत्तीसगढ़ का शिमला कहा जाता है। इसके बाद है दोस्तों नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, लोरो घाटी प्रसिद्ध है। जो लोरो घाटी है जशपुर में, वो किस लिए प्रसिद्ध है, ये पूछा गया है। तो इसका आंसर है फूलों के लिए। फूलों की घाटी भी कहते हैं लोरो घाटी को। इसके बाद है दसवां प्रश्न, और दसवां प्रश्न है, किस कलचुरी राजा ने बस्तर के छिद्दक नागवंश के राजा सोमेश्वर देव को पराजित किया था? और ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हो चुका है दोस्तों, चाहे पीएससी हो या व्यापम हो, ये क्वेश्चन रिपीट हो चुका है कि जो सोमेश्वर राजा सोमेश्वर थे छिद्दक नागवंशी, उसे किसने पराजित किया था? तो इसका आंसर है सी ऑप्शन, राजा जाज्वल देव प्रथम द्वारा पराजित थे सोमेश्वर देव। इसके बाद अगला आ जाता है ग्यारहवां प्रश्न, और ग्यारहवां प्रश्न है, मराठा काल में सेवाई एक कर हुआ करता था। यहाँ कर दिया हुआ देख सकते हैं, बिक्री कर, लगाने वाला कर, जुर्माना, ग्राम प्रमुख, तो ये तो नहीं है, टैक्स है एक प्रकार का सेवाई, लेकिन कौन सा टैक्स है ये हमें फाइंड आउट करना है। तो इसका आंसर क्या है? अर्थदंड या जुर्माना, पेनल्टी या फाइन कर सकते हैं। मराठा काल में जो सेवाई कर लगाए जाते थे। इसके बाद है बारह प्रश्न, छत्तीसगढ़ का प्रथम मजदूर आंदोलन कहाँ हुआ था? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है राजनांदगांव में मजदूर आंदोलन हुआ था। छत्तीसगढ़ में जो मिल मजदूर आंदोलन हुआ था उसी 1920 में, वही छत्तीसगढ़ का प्रथम मजदूर आंदोलन था।
इसके बाद है तेरहवां प्रश्न, और तेरहवां प्रश्न है भारत महाभारत के अनुसार छत्तीसगढ़ प्रदेश के किस ऐतिहासिक स्थल का नाम रत्नावलीपुरी है? रत्नावलीपुरी है तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी, रतनपुर को ही महाभारत काल में रत्नावलीपुरी के नाम से जाना जाता था। अगला चौदहवां प्रश्न है, सन उन्नीस सौ सैंतालीस के पूर्व छत्तीसगढ़ में परग, प्रमुख परगनों एवं जमींदारियों की संख्या क्या थी? तो सीजीपीएससी के मॉडल आंसर के अनुसार हम कहें तो इसका आंसर है पहला ऑप्शन नौ परगना थी उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले और सत्ताईस जमींदारियां थी। पहला ऑप्शन इसका सही आंसर है। पंद्रहवां प्रश्न है, संत गुरु घासीदास के उत्तराधिकारी कौन थे? तो इसका आंसर है, इसका आंसर है बी ऑप्शन गुरु बालक दास। जो गुरु घासीदास थे उसके उत्तराधिकारी हुए थे बालक दास, याद रखेंगे आप। इसके बाद सोलह प्रश्न पूछा गया है, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान दयावती बाई किस स्थान की सत्याग्रही थी? जो सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था उन्नीस सौ तीस में, उस समय छत्तीसगढ़ में भी आंदोलन उग्र हुआ था, तो उस दौरान दयावती बाई किस स्थान से सत्याग्रही रही थी? ये आंसर इसमें पूछा गया। तो इसका आंसर क्या है? महासमुंद जिला से सत्याग्रही रही थी दयाबाई सिंह। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न है, राजनांदगांव में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना किसने की थी? उन्नीस सौ दस में सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना की गई थी, तो किनके द्वारा की गई थी? तो इसका आंसर है डी ऑप्शन, ठाकुर प्यारेलाल सिंह द्वारा सरस्वती पुस्तकालय की स्थापना राजनांदगांव में की गई थी। ऐसे भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं दोस्तों कि सरस्वती पुस्तकालय किस राज्य में स्थित है, तो आंसर क्या रहेगा? राजनांदगांव। अगर ऐसा भी पूछा जा सकता है राजनांदगांव में ठाकुर प्यारेलाल द्वारा कौन सा पुस्तकालय की स्थापना की गई थी, ऐसे भी प्रश्न पूछा जा सकता है, तो इसका आंसर क्या रहेगा? सरस्वती पुस्तकालय इसका आंसर रहेगा। आप कैसे भी प्रश्न पूछे, आप घुमा फिरा के आप इसका आंसर सही लगा सकते हैं। इसके बाद है अठारहवां प्रश्न, और अठारहवां प्रश्न है रायपुर संयंत्र केस के नायक कौन थे? जो रायपुर संयंत्र केस उन्नीस सौ बयालीस में हुआ था, उन्नीस सौ चालीस बयालीस में हुआ था, तो इसके नायक मुखिया कौन था, यह पूछा गया है। तो इसका आंसर है परसराम सोनी रायपुर संयंत्र केस के नायक थे, प्रमुख थे। इसके बाद पूछा गया है उन्नीसवां प्रश्न। उन्नीसवां प्रश्न है गुंडाधुर छत्तीसगढ़ के किस क्षेत्र के जननायक है? तो इसका आंसर क्या रहेगा? गुंडाधुर बस्तर क्षेत्र के जननायक है, ध्यान रखेंगे, गुंडाधुर बस्तर क्षेत्र के जननायक है। डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है।
इसके बाद पूछा गया है बीसवां प्रश्न। बीसवां प्रश्न आप देखेंगे तो क्या लिखा हुआ है, ओसहा पानी से तात्पर्य क्या है? जी हाँ दोस्तों, ओसहा पानी, तो इसका आंसर क्या लिया गया है सीजीपीएससी द्वारा? तो दवा युक्त पेय पदार्थ। जी हाँ जी हाँ दोस्तों, ओसा पानी, हम लोग ओसा पानी कहने का अर्थ रहता है, अगर हम छत्तीसगढ़ी में कहें तो जो ओस गिरता है, ओस रहता है, आप देखेंगे जो बंद कचरा रहता है एक तो दूबी में ओस रहता है तो हम उसे ओसा पानी कहते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, इसमें दवा युक्त पेय पदार्थ को ओसा पानी कहा जाता है। सीजीपीएससी में जो मॉडल आंसर लिया गया है उसके अनुसार बी आंसर इसका सही आंसर लिया गया है। इसके बाद इक्कीसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में काष्ठ कला के लिए कौन सी जनजाति प्रसिद्ध है? जो काष्ठ होता है, लकड़ी, लकड़ी से जो कलाकारी करते हैं उसे काष्ठ कलाकार कहते हैं। तो इनमें कौन सी जनजाति है जो लकड़ी से कलाकारी करते हैं? तो इसका आंसर क्या है? तो मुरिया जनजाति आंसर इसका लिया गया है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाता है। काष्ठ कला के लिए मुरिया जनजाति प्रसिद्ध है। इसके बाद है बाईसवां प्रश्न, हरियाली अमावस्या को छत्तीसगढ़ी महिलाएं घर घर के मुख्य द्वार की दीवारों पर गोबर से क्या बनाती है? जो गोबर से बनाती है उसे क्या कहते हैं, ये इसमें पूछा गया है। तो इसे क्या कहते हैं? सौ नाही कहते हैं। ध्यान देंगे, जो हरियाली त्योहार होता है हरियाली अमावस्या के समय, जो छत्तीसगढ़ की महिलाएं होती हैं वो घर के मुख्य द्वार के दीवारों पर गोबर से चित्र बनाते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं? सौ नाही कहते हैं। तो पहला ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है। इसके बाद पूछा गया है तेईसवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ में <clears throat> छत्तीसगढ़ में अक्षय तृतीया के समय, छत्तीसगढ़ में अक्षय तृतीया के समय कौन सा पर्व मनाया जाता है? जी दोस्तों, तो अक्षय तृतीया में कौन सा पर्व मनाया जाता है? इसका आंसर है बी ऑप्शन, पुत्री पुत्रा पर्व के समय अक्षय तृतीया मनाया जाता है। जी हाँ दोस्तों, पुत्री पुत्रा पर्व, गुड़िया जो बनाते हैं, गुड़िया खिलौना वगैरह बनाते हैं, वो होता है अक्षय तृतीया का पर्व। इसके बाद अगला प्रश्न यहाँ देख सकते हैं। अगला प्रश्न है चौबीसवां प्रश्न। आपको प्रश्न थोड़ा धुंधला दिख रहा होगा, लेकिन हम इसे पढ़कर आपको क्लियर कर देंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं दिख रहा है क्लीन एकदम, तो आप वीडियो क्वालिटी को, रिजोल्यूशन को बढ़ा सकते हैं। आप 780, 720 या 1080 में देखें तो बहुत अच्छा आपको एकदम क्लीन दिखेगा। या आप वीडियो को डाउनलोड भी कर सकते हैं अगर आपका नेट समाप्त हो रहा होगा तो। छत्तीसगढ़ में तुरतुरिया किस ऋषि से संबंध है? जो तुरतुरिया आश्रम है वो किस ऋषि से संबंधित है, यह पूछा गया प्रश्न में। तो ये आंसर क्या है? तो सी ऑप्शन इसका सही आंसर है चौबीसवें प्रश्न का वाल्मीकि। वाल्मीकि तुरतुरिया आश्रम है जो कि तुरतुरिया नदी बालमदेही नदी बहती है उसी आसपास में, तुरतुरिया आश्रम के आसपास में बालमदेही नदी बहती है, जहां पर वाल्मीकि वाल्मीकि ऋषि का आश्रम हुआ करता था।
इसके बाद पूछा गया है पच्चीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य छत्तीसगढ़ का लोक नृत्य नहीं है? जी दोस्तों, आपको बिल्कुल फाइंड आउट करना है कि इनमें से कौन सा नृत्य है जिस नृत्य है लोक नृत्य, फोक डांस, तो कौन सा छत्तीसगढ़ में नहीं होता है? आप नीचे से गौर करेंगे तो पृथ्वी नृत्य संतामियों द्वारा किया जाता है, सुआ नृत्य महिलाओं द्वारा हरेली के समय किया जाता है, कर्मा नृत्य भी महिला छत्तीसगढ़ में किया जाता है, लेकिन राई नृत्य नहीं होता है। तो ये आंसर सही आंसर हो जाएगा इसका, राई नृत्य छत्तीसगढ़ में नहीं होता है। और ध्यान देंगे जब भी ये प्रश्न पूछा जाता है तो कि इनमें से कौन सा नृत्य छत्तीसगढ़ का नहीं है तो राई नृत्य को ही रखता है, इसलिए आप इसे जान कर रखें, राई नृत्य छत्तीसगढ़ का नहीं है। इसके बाद है छब्बीसवां प्रश्न दोस्तों, छब्बीसवां प्रश्न है छत्तीसगढ़ का प्रणय, छत्तीसगढ़ का प्रमुख प्रणय गीत कौन सा है? अगर आप इस तरफ करेंगे तो इसे क्या कहते हैं, लव सॉन्ग। लव सॉन्ग इसमें से कौन सा है ये हमें फाइंड आउट करना है। और इसमें दो नंबर आता है दोस्तों, हर क्वेश्चन का दो नंबर हमें मिलता है अगर सही लगाते हैं तो। अगर अगर हम गलत लगाते हैं तो एक बटे तीन रहता है तो तैंतीस पॉइंट हमारा घाटा हो जाता है। तो प्रणय गीत कौन सा इसमें का, तो ददरिया इसका सही आंसर हो जाता है। जैसे सोहर गीत बच्चों के जन्म के समय गाया जाता है, भांवर गीत तो भांवर जो शादी में होता है उसमें भांवर गीत गाया जाता है, भांवर घूमते उस समय। टिकावन भी गीत शादी से जुड़ा हुआ है, ददरिया गीत एक प्रणय गीत लव सॉन्ग है। इसके बाद है सत्ताईसवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ में संगीत के लिए किस वाद्य यंत्र का उपयोग किया जाता है? ये दोस्तों छत्तीसगढ़ में जो कोई भी संगीत संगीत होता है कार्यक्रम तो उसमें कौन कौन सा वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो चिकारा का प्रयोग, क्या ये भी सही है? तो बिल्कुल चिकारा का प्रयोग किया जाता है, खंजरी का भी प्रयोग किया जाता है और ढपली का भी प्रयोग किया जाता है। तो उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाता है। अगर आपको कोई परेशानी है किसी क्वेश्चन में तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें दोस्तों। इसके बाद है अट्ठाईसवां प्रश्न, रतनपुर छत्तीसगढ़ का ही ये क्वेश्चन है, रतनपुर छत्तीसगढ़ के कवि गोपाल द्वारा लिखित पुस्तक कौन सा है? रतनपुर के जो राजा रत्न सिंह थे उनके कवि हुआ करते थे गोपाल सिंह, तो उनका प्रमुख रचना इनमें से कौन कौन सा ये हमें आंसर लगाना है। तो आंसर क्या है? ज्यादातर जो हम ट्रिक्स याद कर रहे हैं उसमें खूब तमाशा हमें जरूर याद आता है, तो आप याद कर सकते हैं। खूब तमाशा, भक्ति चिंतामणि, राम प्रताप, ये तीनों सही हैं, इसका उपरोक्त सभी आंसर है। इसके बाद अगला उनतीसवां प्रश्न पूछा गया है, कोरबा जनजाति में मृतक संस्कार को क्या कहा जाता है? सॉरी कोर, कोरवा है ये, कोरवा जनजाति में मृतक संस्कार को क्या कहा जाता है ये पूछा गया है। तो इसको इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सी ऑप्शन, नवाखानी कहा जाता है कोरवा जनजाति में जो मृतक संस्कार होते हैं उसे।
इसके बाद तीसरा प्रश्न है, बस्तर का प्रचलित डंडारी नाच किस अवसर पर किया जाता है? जी हाँ दोस्तों, जो डंडा नाच हम इसे हम लोग इसे सामान्य भाषा में कहें तो डंडा नाच कहते हैं, लेकिन बस्तर में इसे डंडारी नाच कहते हैं। और ये किस अवसर पर किया जाता है? तो दीपावली के अवसर पर किया जाता है। तीस का सॉरी दीपावली के अवसर पर डंडा नाच होता है जो अन्य एरिया में होता है, लेकिन बस्तर में जो होता है ये होली के अवसर पर होता है। जी हाँ दोस्तों, मैंने गलत आंसर आपको बता दिया था, जो ठीक लगा था उसको। ये तो डंडा डंडारी नाच होता है, ये बस्तर में होली के अवसर पर किया जाता है। सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। इसके बाद ग्राम पंचायत से प्रश्न पूछा गया है, देख सकते हैं। इकतीसवां प्रश्न है, प्रत्येक ग्राम पंचायत में प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा भरे जाने वाले स्थानों की कुल संख्या का कितने प्रतिशत अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य पिछड़ा वर्ग की आरक्षित महिलाओं सहित स्थान महिलाओं के लिए आरक्षित रहते हैं? तो कितना इस स्थान आरक्षित रहते हैं आप भी जानते होंगे, और इसका सही आंसर क्या है ये हमें बताना है। तो इसका सही आंसर क्या रखा गया है, एक बटे दो। इसमें मॉडल आंसर में सही आंसर लिया गया है। जी हाँ दोस्तों, इकतीसवें प्रश्न का सही आंसर क्या लिखा लिया गया है, आधा लिया गया है, क्योंकि एक तिहाई अनुसूचित जनजाति के लिए हो जाता है। हर में आप देखेंगे तो एक तिहाई महिला आरक्षण रहता है, लेकिन हालांकि सीजीपीएससी द्वारा इसका आंसर क्या लिया गया है, डी ऑप्शन इसका आंसर लिया गया है। इसके बाद जो प्रश्न है ये सही जोड़ी मिलान का है और पंचायत से ही जुड़ा हुआ है। बत्तीसवां प्रश्न, जनपद पंचायत की समितियों के कृत्य अर्थात उनके कार्य दिया हुआ है और सुमेलित करना है। यहाँ विभाग दिया हुआ है योजना, और यहाँ समिति दिया हुआ है, यहाँ कार्य यहाँ समिति, तो बताना है कौन कौन से इसका सही आंसर है। पहला दिया हुआ है सहकारिता एवं उद्योग समिति, इनका क्या काम होता है, ये जनपद पंचायत के स्तर की समितियां हैं। पहला जो ऑप्शन दिया है सहकारिता एवं उद्योग मंत्रालय, इनका क्या काम होगा, तो इनका क्या काम रहेगा, ध्यान देंगे। जो सहकारिता होता है वो क्या काम करता है, मितव्ययता, खर्च कितना हो, अल्प बचत हो, इतना खर्चा होगा, इतना बचत होगा, ये सारे का रहता है। तो पहला का तीसरा ऑप्शन देखेंगे आप तो एक और दो में है। इसके बाद है दूसरा संचार एवं संपर्क संक्रम समिति, तो इनका क्या होता है संचार, आप देखेंगे संचार मतलब एक दूसरे से बात करना, तो ये क्या होता है सार्वजनिक कार्य, एक तरह से सार्वजनिक कार्य हो जाता है। तो इसका ये ऑप्शन, तो इसमें आप देखेंगे दो में सही है, ए और सी सही हो रहा है। इसके बाद कृषि, कृषि का कितने आए, किसमें आएगा? कृषि में आएगा श्रम, सॉरी कृषि में यहाँ विद्युत शक्ति और इस सामान्य प्रशासन में श्रम आ जाता है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? इसका इसका आंसर लिया हुआ है सीजीपीएससी द्वारा सी ऑप्शन इसका सही आंसर लिया गया है। जबकि कृषि में क्या आना चाहिए? पहला आप ये आना चाहिए, अर्थात इसका ए ऑप्शन सही होना चाहिए, लेकिन इसका आंसर सीजीपीएससी द्वारा सी आंसर लिया गया है। इसके बाद तैंतीसवां प्रश्न है, सरपंच बनने के लिए निम्नांकित योग्यताओं में से कौन सा गलत है? इसमें जो ऑप्शन दिया हुआ है चार ऑप्शन, इनमें से कौन सा गलत है ये हमें फाइंड आउट करना है और सही आंसर लगाना है। इसमें चार ऑप्शन दिया हुआ है। पहला ऑप्शन क्या है? तो पहला ऑप्शन है आवेदक पंच होने की पात्रता रखता हो। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई भी सरपंच पंच होने की योग्यता रखता है तो वो सरपंच के लिए भी पात्र होंगे, सेम रहता है पात्रता नियम। हालांकि जो शैक्षणिक योग्यता रहता है वो थोड़ा सा अंतर हो जाता है, लेकिन शैक्षणिक योग्यता न रहे तो पात्रता सेम रहता है। ऐसे आवेदक जो संसद या विधानसभा का सदस्य न हो, ये भी बिल्कुल सही है। अगर वो विधानसभा का सदस्य नहीं है तो वो सरपंच बन सकता है, इसलिए ये भी सही है। इसके बाद है तीसरा, ऐसे आवेदक किसी को कोऑपरेटिव समिति का अध्यक्ष या उपाध्यक्ष ना हो, तो ये भी सही है। इसमें गलत बात क्या है? तो ऐसे आवेदक की जो पंचायत में भू स्थापित अवश्य हो, ये बात गलत है। आवश्यक को कह रहा है, जमीन वहां होना चाहिए भू स्थापित, तो ऐसा नहीं है, वो उस गांव का निवासी होना चाहिए, ऐसा इसमें होना चाहिए। इसके बाद है चौंतीसवां प्रश्न। चौंतीसवां प्रश्न क्या है? तो छत्तीसगढ़ में ग्राम न्यायालय की कार्यवाही और अभिलेख किस भाग किस भाषा में रखा जाता है? जो ग्राम पंचायत स्तर पर ग्राम न्यायालय होते हैं उनकी जो कार्यवाही होती है या जो अभिलेख होता है वो किस भाषा में रखा जाता है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसका सही आंसर क्या है? तो हिंदी भाषा। अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं तो इसमें छत्तीसगढ़ ही नहीं ध्यान देंगे, हिंदी भाषा में रहेगा। अगर अंग्रेजी ऑप्शन में रहता तो अलग बात था, लेकिन हिंदी भाषा में ग्राम न्यायालय की कार्यवाही की जाती है। पैंतीसवां प्रश्न है, राज्य सरकार पंचायत को सहायता अनुदान किसकी सिफारिश पर विनिश्चित करता है? जो केंद्र सरकार होता है और राज्य सरकार होता है, तो राज्य सरकारों को केंद्र सरकार से सहायता मिलता है जो वित्त आयोग होते हैं उसके अनुसार। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है।
इसके बाद है छत्तीसवां प्रश्न, छत्तीसगढ़ शासन द्वारा स्थापित दाऊ मंदरा जी सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? जी हाँ दोस्तों, जो दाऊ दुलार सिंह मंदरा जी हैं उनके सम्मान में कौन से क्षेत्र में पुरस्कार दिया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर क्या है? तो लोक कला एवं शिल्प कला के क्षेत्र में दाऊ मंदरा जी सम्मान, दाऊ मंदरा जी सम्मान दिया जाता है। सैंतीसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ में कहाँ से प्राचीन थिएटर के अवशिष्ट मिले हैं? जो प्राचीन थिएटर विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला कहा जाता है, ध्यान देंगे, विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला कहाँ है? तो जोगी मा सीता बेंगरा गुफा, सॉरी सीता बेंगरा गुफा जो कि विश्व की प्राचीनतम नाट्यशाला है। तो ये कहाँ स्थित है? जो जो सीता बेंगरा की गुफा है वो वो कहाँ है? तो रामगढ़ में स्थित है, रामगढ़ की पहाड़ी में, ध्यान देंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है। इसके बाद यहाँ आ चुका है अड़तीसवां प्रश्न। अड़तीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन छत्तीसगढ़ के गांधी के रूप में जाने जाते हैं? जी हाँ दोस्तों, छत्तीसगढ़ के गांधी किसे कहा जाता है? ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाते हैं और ये रिपीटेड प्रश्न है। इसका आंसर क्या है? तो पंडित सुंदरलाल शर्मा जी को छत्तीसगढ़ के गांधी जी के रूप में जाना जाता है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही आंसर है। इसके बाद आ चुका है उनतालीसवां प्रश्न। उनतालीसवां प्रश्न है, बेवरा आदिम कृषि किस जनजाति द्वारा किया जाता है? बेवरा जो कृषि है वो एक स्थानांतरित कृषि है, अर्थात आदिवासी लोग क्या करते हैं, एक स्थान पर खेती करते हैं, वहाँ के पेड़ पौधों को काट कर उसके बाद उस स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर खेती करने के लिए चले जाते हैं और एक साल होने के बाद या दो साल होने के बाद एक निश्चित समय के बाद वो दूसरे स्थान को भी छोड़कर तीसरे स्थान पर पेड़ वगैरह को काट कर फिर से वहाँ खेती करते हैं। तो इस कृषि पद्धति को, स्थानांतरित कृषि पद्धति को इस जनजाति में बेवरा कृषि कहा जाता है। तो कौन सी जनजाति में कहा जाता है, यही इसमें पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी जनजाति बैगा। बैगा जनजाति के लोग क्या करते हैं, एक स्थान से में कृषि करते हैं, उसके बाद फिर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, फिर तीसरे स्थान पर पेड़ पौधों को काट कर खेती करते हैं। तो स्थान बदलने की इस कृषि पद्धति को बैगा जनजाति में बेवरा आदिम कृषि कहा जाता है। इसके बाद है चालीसवां प्रश्न, स्त्रियों के माथे पर गोदवा गुदवाना किस जनजाति की विशेषता है? जी हाँ दोस्तों, जो सिर है, सिर के माथे में सीधे माथे में सीधे स्त्रियों द्वारा गोदना गोदवाया जाता है। तो इनमें चार जाति दिया, चार जनजाति दिया हुआ है, पहला बिरहोर, प्रधान, अगरिया और बैगा। तो इनमें से कौन सा जनजाति सही है? और सीजीपीएससी द्वारा भी यही आंसर लिया गया है, डी ऑप्शन बैगा जनजाति। यह दोस्तों, हम सीजीपीएससी द्वारा क्या आंसर लिया गया है और क्या मेरे अनुसार क्या आंसर है वो हम आपको इसमें बताते हैं, जो चूंकि कई बुक में दिया रहता है उसके अनुसार।
इसके बाद यहाँ दिया हुआ है इकतालीसवां प्रश्न, और इकतालीसवां प्रश्न है तो रेला गीत किस जनजाति का प्रमुख गीत है? यहाँ भतरा दिया हुआ है, मुड़िया दिया हुआ है, पंडो दिया हुआ है और कमार दिया दिया हुआ है। तो चार जनजाति यहाँ दिया हुआ है ऑप्शन में, और रेला गीत किस जनजाति का है इसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। इसका सही आंसर क्या है? तो इसका आंसर है मुरिया जनजाति द्वारा रेला गीत गाया जाता है या इसे रीलो भी कहते हैं। यहाँ देखेंगे आर ई एल ए, कई बार रीलो गीत हो जाता है, कई बार रेला गीत हो जाता है यही। तो इसका आंसर क्या है? मुरिया जनजाति, बी ऑप्शन इसका सही आंसर है और सीजीपीएससी द्वारा भी बी आंसर इसका आंसर लिया गया है। इसके बाद बयालीसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ विधानसभा का नाम, थोड़ा जूम कर देते हैं हम आपको, यहाँ देख सकते हैं, ये थोड़ा धुंधला दिख रहा है दिखने के लिए आपको। छत्तीसगढ़ विधानसभा का नामकरण किस व्यक्ति के नाम पर किया गया है? तो इसका आंसर है स्वर्गीय मिनी माता के नाम पर है, जो छत्तीसगढ़ विधानसभा का नाम है। तो डी ऑप्शन इसका सही आंसर हो जाता है। नमस्कार दोस्तों, आज का तिरालीसवां प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार छत्तीसगढ़ के किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति है? जी हाँ दोस्तों, किस जिला में सबसे ज्यादा शेड्यूल ट्राइब है, अनुसूचित जनजाति है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है दंतेवाड़ा, पहला ऑप्शन। इसके बाद चवालीसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ राज्य के प्रथम पुलिस महानिदेशक कौन है? जो डीजीपी होते हैं छत्तीसगढ़ में, तो सबसे पहला डीजीपी कौन है, ये इस प्रश्न में पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या है? एस एम शुक्ला, ये छत्तीसगढ़ के पहले पुलिस महानिदेशक है। असम, असम, अगर, अगर हम कहें वर्तमान में पुलिस निदेशक कौन है कहेंगे तो डी एम अवस्थी है। और ये पहला कौन सा, तो कौन सा? एस एम शुक्ला पहले महानिदेशक हैं। पैंतालीसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ का एकमात्र जूट उद्योग निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? छत्तीसगढ़ में एकमात्र जूट उद्योग है, जूट कारखाना है, और ये कहाँ पर है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है, आंसर है पहला option Raigarh, Mohan jute mill Raigarh. ध्यान देंगे कौन सा नाम है, तो मोहन जूट मिल रायगढ़ एकमात्र जूट उद्योग है छत्तीसगढ़ का। इसके बाद आ चुका है छियालीसवां प्रश्न। जी दोस्तों, छियालीसवां प्रश्न है और छियालीसवें प्रश्न का आंसर क्या है और प्रश्न क्या है जानते हैं। छियालीसवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ गोधन न्याय योजना का प्रारंभ किस पर्व से हुआ है? छत्तीसगढ़ गोधन न्याय योजना का प्रारंभ किस पर्व से हुआ है? तो इसका आंसर है सी ऑप्शन, हरेली पर्व से हुआ है गोधन न्याय योजना का शुभारंभ।
इसके बाद आ चुका है सैंतालीसवां प्रश्न। सैंतालीसवें प्रश्न का सही आंसर क्या है ये जानते हैं। छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा स्वामी आत्मानंद शासकीय इंग्लिश मीडियम स्कूल योजना के तहत प्रथम चरण में कितने इंग्लिश स्कूल मीडियम शुरू किए जा रहे हैं? पहले चरण में कितना शुरू किए जा रहे हैं ये इसमें पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर लिया गया है बावन, फिफ्टी टू लिया गया है इसका सही आंसर। और अगले अगले सत्र में सौ इंग्लिश मीडियम स्कूल खोला जाना है। ध्यान देंगे, ऐसे भी प्रश्न बन सकते हैं। छत्तीसगढ़ में जो इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले जा रहे हैं वो किसके नाम पर है? तो इसका आंसर क्या रहेगा? स्वामी आत्मानंद। ध्यान देंगे, स्वामी आत्मानंद के नाम पर खोले जा रहे हैं। इसके बाद आ चुका है अड़तालीसवां प्रश्न। छत्तीसगढ़ सरकार ने किसानों की फसल की सुरक्षा और उनकी आय बढ़ाने के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की गई है? तो इसका आंसर क्या रहेगा? हमने अभी गोधन न्याय योजना देखा था और उसके बाद इसका आंसर है डी ऑप्शन, राजीव गांधी किसान न्याय योजना इसका सही आंसर है। इसके बाद आ चुका है अगला उनचासवां प्रश्न। उनचासवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा कोविड महामारी के दौरान मार्च 2020 से कक्षा एक से दसवीं तक के विद्यार्थियों को ऑनलाइन शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए कौन सा एप्लीकेशन लाया गया था? जी हाँ दोस्तों, कौन सा एप्लीकेशन लाया गया था? तो इसका सही आंसर है पढ़ाई तुम्हार द्वार योजना प्रारंभ किया गया था विद्यार्थियों को कक्षा एक से दसवीं तक को विद्यार्थियों को पढ़ाने के लिए। इसके बाद आ चुका है पचासवां प्रश्न, जो कि सही जोड़ी मिलान करना है, थोड़ा लंबा प्रश्न है, आप देखेंगे यहाँ तो पचासवां प्रश्न। पचासवां प्रश्न है, छत्तीसगढ़ की योजना और उनके प्रारंभ दिवस का उचित मिलान करना है। यहाँ योजना दिया हुआ है और इसका शुभारंभ कब हुआ है यह हमें मिलान करना है। आखिर इसका आंसर सही आंसर देखेंगे तो सी ऑप्शन है। अगर हम आंसर मिलाएंगे तो मुख्यमंत्री हाट बाजार क्लिनिक योजना कब प्रारंभ किया गया था? तो इसका आंसर है दो अक्टूबर को गांधी जयंती के अवसर पर प्रारंभ किया गया था। इसके बाद दूसरा आदर्श थाना और आदर्श थाना प्रभारी योजना एक जुलाई 2020 को प्रारंभ किया गया था। डॉक्टर खूबचंद बघेल स्वास्थ्य सहायता योजना का प्रारंभ किया गया था तो एक जनवरी को, और मुख्यमंत्री सुगम सड़क योजना 19 जुलाई 2020 को प्रारंभ किया गया था। तो हमने आज की इस वीडियो में देखा छत्तीसगढ़ से जुड़े 50 इंपॉर्टेंट प्रश्नों को जो कि पूछे जा चुके हैं। जी हाँ जी हाँ दोस्तों, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा ही हेल्पफुल होता है आने वाले एग्जाम के लिए। अगर जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करेंगे। अगला जो जनरल नॉलेज है वो पूरे भारत के जनरल नॉलेज से जुड़ा हुआ है, इसको हम सेकेंड वीडियो में पूरा करेंगे। आपको स्क्रीन पर इसका वीडियो मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा जहां से आप आगे के वीडियो को देख पाएंगे। इसके अलावा आपको PDf डाउनलोड करने का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिला है, जहां से आप इस PDf को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर जानकारी आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करेंगे। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करेंगे।